क्लारिफिकेशन जो कुछ भी उनका डिमांड था रिक्वेश्ट था हमने सब कल आल पार्टी मीटिंग ने क्लियर कर दिया है आप और नया लाएंगे ला सकते हैं इमेजनेशन के लिए मैं कैसा उत्तर दू कोई भी सरकार और कोई भी विक्ति आप इमेजन करते ही जाओ हम उ अधर क देते रहें कैसे होगा तो आमने तो हमारा जो आज इंडा हमने बताया है और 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 हागत आएगा क्या आगे परसा क्या आए Aoर पर si सभां यह तो हम कैसे बोल सकते हैं तो आज के दिन में हमारा जशंड से लेकर आज तो मैं इतना ही कल भी निवेदन किया हूँ और आपके माध्यम से आज भी निवेदन करता हूँ आज जो 75 येर्स का सम्विधान सभा से लेके आज तक हमारा अनभव सीख ये सब के बारे में आज चर्चा है वो चर्चा में भाग ले 75 येर्स कोई भी एक देश के जर्णी में बहुत बड़ा इंपोर्टेंट होता है इसलिए आगे कैसे हमको जाना है क्योंकि प्रधान मंत्री जी ने संकल्प लिया है और आयलान किया है कि 2047 तक भारत को एक डेवलप्ड नेशन करके हम लेके जाना है सब देखते हुए हम सब को आगे कैसे जाना है इसके बारे में चर्चा करना चाहिए ये सरकार का निवेगा वो तो सब स्पीकर साब से यहां डिशिजन होगा तो प्यम साब बोलेंगे जब बोलेंगे बोलेंगे